कि ये नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर अगर कोई भी अगर विरोध करने का काम करेगा उसके कार्यक्रमों को, तो उसके यहाँ ईडी का छापामारी, सीबीआई का छापामारी, ये तमाम चीज, ये जो घृणित जो कार्यक्रम है, जो उन लोगों ने एक एजेंडा जो बना लिया है, इससे बिहार ही नहीं, हम तो जिला के अध्यक्ष हैं, लेकिन हम लोग जो है से राजधानी में रहते हैं। हम जो सुनते हैं लोगों से, गरीब दलित पिछड़े अकलियत के लोगों से, तमाम लोग जो है से त्राहिमाम की स्थिति में हैं।
पटना के आवाम का, पूरे हिंदुस्तान के आवाम का जो सुविधा को छीना है, चोरी किया है, जो जितना भी संसाधन था बेचा है, उसको उजागर करके सिर्फ हमको बताना है।
हम्म। हम्म।
और जनता के बाद में जब बात बात जाएगा, जनता खुद उनको हटा देगा।
हम्म।
उसके लिए बहुत ज़्यादा काम करने की जरूरत है।
ये जो भारत सरकार है, भारतीय जनता पार्टी के हमारे नेता देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह जी का जो कार्यक्रम है कि देश आज़ाद होने के बाद
हम्म। हम्म।
इतना निचले स्तर पर गलत रूप से सोचने वाला आज तक प्रधानमंत्री कोई नहीं बना।
ये नौ साल में इनके राज में सारे कास्ट, सारे धर्म बिल्कुल त्रस्त हो चुके हैं। किन्हीं के पास आज ये इतना पैसा नहीं है कि वो अपने बच्चे का स्कूल का फीस जमा कर सके, एक बैग खरीद सके, किताब खरीद सके। अभी किताब का सीन चल रहा है। इसी चीज़ को बताना है, इसको मुस्लिम और दू, दूसरा बात नहीं करना है।
हम क्या
गरीबों, दलितों, पिछड़ों के लोकप्रिय नेता, सामाजिक न्याय के नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और बिहार के उप मुख्यमंत्री, लोकप्रिय उप उप मुख्यमंत्री युवा नेता हमारे तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने जो हम लोग के ऊपर भरोसा जो जताया है मेरे ऊपर, हम उस भरोसे पर मेरा प्रयास है कि हम खरे रूप से उतरेंगे और संगठनात्मक ढांचा को हम बूथ स्तर तक ले जाने का काम करेंगे।
राष्ट्रीय जनता दल ने अपना एक तरह से जो है उनका जो संगठन है उसका विस्तार किया है और इस बार जिला अध्यक्ष दीनानाथ यादव को बनाया गया और हमारे दूसरे साइड प्रधान महासचिव जो हैं वो पटना जिले के हैं, अल्पसंख्यक समाज से आते हैं, अफरोज आलम। लेकिन बात यह है कि चौदह विधानसभा सीट और दो लोकसभा सीट में दोनों लोकसभा सीट अभी बीजेपी के खाते में है। कभी हुआ करता था कि इस ये जो एरिया है, खास करके जो पाटलिपुत्रा का जो एरिया है वो आरजेडी का गढ़ माना जाता था। अभी अगर आप विधानसभा की बात कर लेंगे तो छह विधानसभा महागठबंधन के पास है, उधर बख्तियारपुर और फतुआ भी महागठबंधन के पास है। लेकिन जो शहर का इलाका है उसमें बीजेपी को हराना बहुत मुश्किल है। लेकिन जो पुराने राजनीतिक पंडित हैं उनका कहना है कि आरजेडी उतना मेहनत नहीं करती है जितना जो है पहले किया करती थी जब राम कृपाल यहाँ से विधायक हुआ करते थे। हमारे साथ दीनानाथ यादव जी हैं, नए नए जिला अध्यक्ष बने हैं, क्या चुनौती है? आप खुद पालीगंज से हैं, पटना से ही हैं, आपका जो लोकसभा क्षेत्र है वो पाटलिपुत्र आएगा। कितना बड़ा चुनौती है? और हम ये नहीं कहेंगे कि उस पर आपको ज़्यादा मेहनत करना होगा, पाली, दानापुर, फुलवाड़ी, मसौढ़ी सब में आपको मेहनत, और यहाँ अगर रिजल्ट दिखाना है तो दीघा, बांकीपुर ये सीटें आपको जीतनी होंगी, कुम्हरार जीतनी होगी। कैसे जीतिएगा?
देखिए, हम लोगों का संगठनात्मक जो ढांचा है पटना जिला का, कि पटना जिला तीन भागों में बटा बांटा गया है।
हम्म। हम्म।
पटना सदर, पटना महानगर अध्यक्ष हैं हम लोग के आफ्ताब भाई
हम्म। हम्म। ठीक है, महताब आलम।
और महताब आलम जी, और ये उधर बाढ़ एक जिला संगठनात्मक जिला बना है, बाढ़ और मोकामा का, जो वो दोनों पड़ जाता है मुंगेर लोकसभा क्षेत्र में।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है,
हम लोग इधर जो है से बख्तियारपुर से लेकर फतुहा, मसौढ़ी, फतुहा, मसौढ़ी, पाली, विक्रम, मनेर, दानापुर, ये जो तमाम जो है उधर बताए ही आपको कि मैं फुलवाड़ी, तो ये जो तमाम है हमारे विधानसभा क्षेत्र, हम लोग को संगठनात्मक ढांचा पहले से ही मजबूत है
तो पटना साहिब, हम्म। हम्म। फुलवाड़ी, हम्म।
और उस मजबूती को हम लोग को सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि हमारे आदरणीय नेता राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष, गरीबों दलितों पिछड़ों के लोकप्रिय नेता, सामाजिक न्याय के नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और बिहार के उप मुख्यमंत्री, लोकप्रिय उप, उप मुख्यमंत्री युवा नेता हमारे तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने जो हम लोग के ऊपर भरोसा जो जताया है मेरे ऊपर, हम उस भरोसे पर मेरा प्रयास है कि हम खरे रूप से उतरेंगे और संगठनात्मक ढांचा को हम बूथ स्तर तक ले जाने का काम करेंगे।
हम्म।
और जो हमारे आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी प्रसाद यादव के जो जाबाज जो सिपाही हैं, कार्यकर्ता हैं, साथी हैं,
हम्म।
वो तमाम लोगों की हार्दिक इच्छा है, उत्साह है लोगों में
हम्म।
कि ये जो भारत सरकार है, भारतीय जनता पार्टी के हमारे नेता देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह जी का जो कार्यक्रम है कि देश आज़ाद होने के बाद
हम्म। हम्म।
इतना निचले स्तर पर गलत रूप से सोचने वाला आज तक प्रधानमंत्री कोई नहीं बना।
हम्म।
सोच इतना गंदा है, कार्यक्रम इतना गंदा है कि आज तमाम दलित, पिछड़ा, अकलियत जो गरीब जो लोग हैं, तमाम लोग, चाहे ठेला चलाने वाला हो, रिक्शा चलाने वाला हो, खेत खलिहान में काम करने वाला हो, तमाम लोग इस बात से अवगत हो गए हैं कि ये नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर अगर कोई भी अगर विरोध करने का काम करेगा उसके कार्यक्रमों को, तो उसके यहाँ ईडी का छापा मारी, सीबीआई का छापा मारी, ये तमाम चीज, ये जो घृणित जो कार्यक्रम है,
हम्म। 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 हम्म।
जो उन लोगों ने एक एजेंडा जो बना लिया है, इससे बिहार ही नहीं, हम तो जिला के अध्यक्ष हैं, लेकिन हम लोग जो है से राजधानी में रहते हैं।
हम्म। हम्म।
हम जो सुनते हैं लोगों से, गरीब दलित पिछड़े अकलियत के लोगों से, तमाम लोग जो है से त्राहिमाम की स्थिति में हैं कि क्या होगा इस देश का।
त्राहिमाम की स्थिति में है, दोनों लोकसभा सीट आपसे जीत के ले जाते हैं पटना में, कैसे हराई, कैसे हराइएगा बताइए?
अब नहीं कि
बोलने से क्या हो जाएगा, हरा देंगे, कैसे हराइएगा बताइए?
वही तो मैं बता रहा हूँ, वो वही तो मैं बता रहा हूँ कि ये जो संगठनात्मक जो ढांचा है, हम उसे बूथ स्तर तक ले जाने के काम करेंगे।
हाँ। हाँ।
और जो हमारे आदरणीय लालू प्रसाद यादव और हमारे आदरणीय नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी के जो जाबाज जो सिपाही हैं, वह सिपाही है दलित, पिछड़ा, अकलियत आपके भाई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यहाँ तक कि अब तो ए टू जेड की पार्टी हमारी बात करती है।
ए टू जेड को लेकर के चलिएगा।
चलिए।
चलिए, हमारे साथ अफरोज आलम जी भी हैं, अल्पसंख्यक समाज से आते हैं। इस बार मेयर का चुनाव हुआ, बहुत लोग को ये भ्रांति था कि पटना में जो है वो BJP का वोट ज़्यादा है, लेकिन अगर आप मेयर चुनाव का आंकड़ा उठाइएगा तो इसमें दिख रहा है कि महागठबंधन का वोट सबसे ज़्यादा है। आप अल्पसंख्यक समाज से हैं, मुस्लिम समाज से हैं और ये एरिया मुस्लिम बहुल भी है। कैसे इसको लीजिएगा और कैसे इसको कीजिएगा, एक बड़ा चुनौती है, क्योंकि यहाँ बांकीपुर, कुम्हरार, दीघा कहा जाता है BJP अगर किसी को भी टिकट दे देगी तो निकाल लेगा। कैसे इसको जीतिएगा?
देखिए, इसको मुस्लिम कार्ड में मत देखिए।
हम्म।
ये नौ साल में इनके राज में सारे कास्ट, सारे धर्म बिल्कुल त्रस्त हो चुके हैं। किन्हीं के पास आज ये इतना पैसा नहीं है कि वो अपने बच्चे का स्कूल का फीस जमा कर सके, एक बैग खरीद सके, किताब खरीद सके। अभी किताब का सीन चल रहा है, इसी चीज़ को बताना है, इसको मुस्लिम और दू, दूसरा बात नहीं करना है।
हम कह रहे हैं कि आपका वोट तो यहाँ ज़्यादा है, आपके विधायक क्यों नहीं बन पा रहे?
हाँ, कहाँ से एक बता, आपको बताया ना कि एक चोर आता है और शोर मचा के गलत भ्रांति पैदा कर करके और वोट ले लेता है।
पटना का जो एरिया है, जो शहरी एरिया है, बांकीपुर, कुम्हरार, हाँ, तो आप आप ज़्यादा शोर मचाइए, कौन मना किया आपको?
शोर नहीं बचाएंगे ना, हकीकत बताएंगे।
हाँ,
जो नौ साल में केंद्र ने जो आवाम का, पटना के आवाम का, पूरे हिंदुस्तान के आवाम का जो सुविधा को छीना है, चोरी किया है, जो जितना भी संसाधन था बेचा है, उसको उजागर करके सिर्फ हमको बताना है।
हम्म। हम्म।
और जनता के बाद में जब बात बात जाएगा, जनता खुद उनको हटा देगा, उसके लिए बहुत ज़्यादा काम करने की जरूरत नहीं है।
हम्म। ऐसे कैसे हटा देगा? चौदह में जीते ना जी, उन्नीस में भी जीते, बीस में भी सरकार बन गई, बीस में बहुत कम आंकड़ों से सरकार बना, आप लोग का ज्यादा अंतर नहीं था। हम कह रहे हैं जो पटना का जो सीट है, बांकीपुर, कुम्हरार, दीघा, पटना साहिब, ये आप लोग कब जीतिएगा, ये हम आप जानना चाहते हैं, और कैसे जीतिएगा?
आपको 25 में ये पिक्चर क्लियर मिलेगा, जो ये विधानसभा की बात कर रहे हैं, 25 में क्लियर।
हाँ, ये तो बोलने की बात हो गई
नहीं नहीं, बोलने की बात नहीं है, क्लियर पिक्चर मिलेगा, फिगर साफ है।
सर। हम बेरोजगारी दूर करेंगे, हमारे पास कुछ होना चाहिए ना कि मैप, रोड मैप, हम ऐसे करेंगे, कैसे कीजिएगा बताइए?
रोड मैप तो आपको दिख रहा होगा, हमारे तेजस्वी प्रसाद यादव जी जिस दिन से उप जिस दिन से उप मुख्यमंत्री बने हैं हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी, उस दिन से जिस जिस वैकेंसी पे रोक लगा हुआ था सारे वैकेंसी को खोल दिया उन्होंने, और लाखों संख्या में अभी तक हो चुका।
हाँ, जिला अध्यक्ष आप प्रधान महासचिव हो गए हैं पटना जिला के। हाँ। हम्म। हम्म।
और हमको लगता है कि 24 से पहले 10 लाख जो उन्होंने बोला था सब कुछ सारे लोगों को दे देंगे।
यानी पच्चीस पच्चीस का जो रिजल्ट होगा दीघा, बांकीपुर, कुम्हरार और पटना साहिब आपका होगा।
और हाँ बिल्कुल मेरा होगा, और काम के आधार, हाँ बिल्कुल काम के आधार पे।
ठीक है, पच्चीस में भी हम आपसे बात करेंगे। दीना जी, पच्चीस में आपका चारों विधानसभा आपका अपना होगा, आपके खाते में आ जाएगा।
देखिए, जो हमारे नेता हैं आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी, तेजस्वी प्रसाद यादव जी और जो जाबाज जो सिपाही हैं,
हाँ,
यहाँ तो भारतीय जनता पार्टी तो बिहार में था ही नहीं। हमारे आदरणीय लालू प्रसाद यादव ने उसको तो नसनाबूद कर दिया था, जनता नकार दिया था।
अरे अभी आपके हाथ में तलवार मिला है, आएगा कि नहीं आएगा क्लियर बताइए।
एकदम आएगा, एकदम आएगा।
तलवार मिला है तो लड़िएगा कि नहीं लड़िएगा?
तलवार मिला तो लड़ेंगे ही नहीं, उसको लड़ करके इस तलवार तलवार नहीं, जो हमारा जनमानस है, जो हमारे पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, सिपाही हैं, वही हमारा तलवार है, वही हमारा औजार है।
हाँ, सेनापति बनाया गया आपको पटना जिले का। हाँ, हाँ,
और उसको जो है से बिहार के धरती से और इस, इस पाटलिपुत्रा से भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी को यहाँ नामो निशान नहीं रहेगा।
राजनीतिक रूप से हटा देंगे। चलिए
राजनीतिक रूप से वह जो ऐसे समाप्त हो जाएगा।
चलिए, तलवार का अर्थ ये मत लीजिएगा कि तलवार तलवार एक मुहावरा होता है, और ऐसा मत समझिए कि तलवार लेके, तलवार एक मुहावरा। इनका कहना है कि आने वाला जो 25 का चुनाव है उसमें जो BJP का गढ़ है, जो अपने आप को कहती है कि BJP का गढ़ है ये दीघा, बांकीपुर, कुम्हरार, पटना साहिब, इसको हम लोग जो है छीनने का काम करेंगे। दोनों तरफ हमारे महारथी बैठे हुए हैं, दोनों को जो है एक।